हम मौजूद हैं लखनऊ के इको गार्डन में और यहाँ पे पावर कॉरपोरेशन के जो कर्मी हैं वो सैंतालीस दिनों से लगातार धरना दे रहे हैं। आपको बता दें 2014 में भर्ती निकली थी और 2015 में इनको नियुक्ति दे दी गई और 2018 में इन कर्मियों को नौकरी से निकाल दिया गया। आइए जानते हैं इसकी क्या वजह है, क्या वजह थी इसकी?
सर, इसकी वजह ये थी कि एक 80 घंटे का कोर्स ट्रिपल सी, जिसकी समकक्षता निर्धारित करने का काम जो है वो विद्युत सेवा आयोग और उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन के अधिकारियों की थी, लेकिन उन्होंने जो है नियुक्ति से पूर्व या नियुक्ति के समय जो ट्रिपल सी की समकक्षता निर्धारित की थी कि तीन महीने या अस्सी घंटे के सभी प्रकार के कोर्स जो है वो ट्रिपल सी के समकक्ष माने जाएंगे, उसका जो है कोर्ट ने संज्ञान लिया तो पाया कि मतलब इन्होंने ओएम जारी नहीं किया था उसका। उसको लेकर के सिंगल बेंच ये आदेश करती है कि विधि मान्य प्रमाण पत्रों को लेते हुए दोबारा से जो है वो ट्रिपल सी की समकक्षता निर्धारित की जाए। महोदय, मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि जो विद्युत सेवा आयोग की वैकेंसी निकली थी उसमें स्पष्ट लिखा हुआ था कि ट्रिपल सी प्रमाण पत्र अथवा समकक्ष कंप्यूटर अर्हता प्रमाण पत्र। हम सभी 603 निष्कासित कर्मचारी जो हैं वो ट्रिपल सी के समकक्ष कंप्यूटर अर्हता प्रमाण पत्र धारी हैं। जब 7 अक्टूबर 2017 को सिंगल बेंच का जजमेंट आता है तो उसमें कोर्ट ने बस ये अपेक्षा किया करती है कि जो ट्रिपल सी की समकक्षता आपने डिसाइड नहीं किया है उसको आप डिसाइड करते हुए दोबारा सूची जारी करें। ना तो वो किसी को निकालने की बात करती है, लेकिन उसकी आड़ में द्वेष भावना कह लीजिए या इनका हठधर्मी रवैया कह लीजिए, उसकी आड़ में इन्होंने 3 मई 16 का शासनादेश उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ट्रिपल सी की समकक्षता को लेकर के कनिष्ठ सहायक और आशु लिपिक के लिए जो जारी किया गया था उसको हमारे ऊपर थोप दिया जाता है। ये 3 मई 16 का शासनादेश है और 2014 की वैकेंसी पर, और इसमें स्पष्ट लिखा है महोदय कि कनिष्ठ सहायक एवं आशु लिपिक के पदों पर चयन है। डोएक सोसाइटी द्वारा प्रदत्त ट्रिपल सी प्रमाण पत्र की समकक्षता के संबंध में शासन द्वारा निम्नवत निर्णय लिया गया है। तो 2014 की वैकेंसी पर 2016 का शासनादेश कैसे प्रभावी हो सकता है, ये समझ से परे है। केवल यह जाहिर करता है कि इनकी मंशा हमारे प्रति ठीक नहीं थी और ये भी जो 3 मई 16 का शासनादेश है ये भी अपूर्ण था। 26 मई 2018 को महोदय तीन मई की सेवा, तीन साल की सेवा जो है हमारी समाप्त कर दी जाती है और ये शासनादेश भी अपूर्ण है और इसका दूसरा पार्ट 5 जुलाई 2018 को आता है। इस शासनादेश के अनुसार भी हमारे सैकड़ों साथी जो है वो ट्रिपल सी की समकक्षता को वैध बनाते हैं, लेकिन इस, इस शासनादेश को भी उन्होंने नहीं माना। उसके बाद महोदय इसी शासन की सचिवालय प्रशासन अनुभाग अधिष्ठान की ये शासनादेश नियमावली है। इसमें शैक्षिक अर्हता में कहा गया है कि सीधी भर्ती के लिए जो है डोएक सोसाइटी द्वारा प्रदत्त ओ स्तरीय प्रमाण पत्र अवश्य हो, लेकिन टिप्पणी की जा रही है कि यदि किसी अभ्यर्थी के पास ओ स्तरीय प्रमाण पत्र नहीं है तो उसकी नियुक्ति विधारित नहीं की जाएगी और इसे इस शर्त पर नियुक्त कर लिया जाएगा कि वह अपनी नियुक्ति के दिनांक से दो वर्ष की अवधि के भीतर उक्त अर्हता प्राप्त कर लेगा। महोदय, एक साल के कोर्स के लिए उत्तर प्रदेश सरकार सचिवालय की नियमावली यह कहती है कि अगर एक साल का ओ प्रम, ओ लेवल प्रमाण पत्र आपके पास नहीं है तो आपकी नियुक्ति विधारित नहीं की जाएगी, जबकि इस शर्त पर आपको रख लिया जाएगा कि दो साल के भीतर भीतर उक्त अर्हता आप जो है विभाग को सबमिट कर दें। हमारी तो मात्र 80 घंटे के कोर्स की अवधि थी, जो 10 दिन लगातार अगर 8 घंटे का भी हमको क्लास कराया जाता तो वो पूरी हो जाती। लेकिन एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि जब 3 मई 2018 को विद्युत सेवा आयोग ने दोबारा वेरिफिकेशन जब हमारा करवाया था तो उस समय हम लोगों ने जो है अपना पूरा ट्रिपल सी जो इनको चाहिए वो तक, ये देखिए सर कि इन्होंने पेपर के माध्यम से 10 मई 18 तक दोबारा हमारा वेरिफिकेशन कराने की बात कही थी। इस समय हम लोगों ने जब विद्युत सेवा आयोग में अपना वेरिफिकेशन कराया तो इस समय जो ट्रिपल सी सर्टिफिकेट इनको चाहिए वो triple certificate triple C certificate भी हमने विद्युत सेवा आयोग को दे दिया था। उसके बाद भी सर 26 मई 2018 को हमारी सेवाएँ समाप्त कर दी जाती हैं। ये बड़ा ही दुखद है और द्वेष भावना के साथ इस प्रकार का निर्णय लिया गया। जब 26 मई को हमारी सेवाएँ समाप्त कर दी जाती है तो हम इनके खिलाफ सिंगल बेंच के जजमेंट के खिलाफ माननीय उच्च न्यायालय इलाहाबाद के डबल बेंच में चैलेंज करते हैं सिंगल बेंच के आदेश को। माननीय उच्च न्यायालय के डबल बेंच ने भी हमारे पक्ष में फैसला रखते हुए हमें पुनः हमारे मूल पदों पर रिस्टोर करने का आदेश सुनाया। उस आदेश के खिलाफ जो हमारे जगह पर हमको निकाला गया था 26 मई 18 को सर, और 26 मई 18 को हमारी जगह पर मेरिट लो करके 603 अन्य को नियुक्ति दे दी जाती है, अपॉइंटमेंट दे दिया जाता है। वो लड़के जो है हमारे डबल बेंच के ऑर्डर को चैलेंज सुप्रीम कोर्ट में करते हैं और उसमें सहभागी जो है विद्युत सेवा आयोग और उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन भी होता है। उसके बाद जब सुप्रीम कोर्ट में यह मामला जाता है तो माननीय सुप्रीम कोर्ट जो है सोलह दिसंबर 2019 को एक आदेश देते हैं, बीच का रास्ता निकालने की कोशिश करते हैं कि हमारी जगह पे जो 603 लोग आज वर्तमान में काम कर रहे हैं वो भी सुरक्षित हो जाएं और हमारे लिए ये आदेश किया जाता है कि अगर विभाग में रिक्तियां हों तो उन रिक्तियों में इनको समायोजन कर लिया जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन के गैर जिम्मेदार अधिकारियों द्वारा माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेशों की अवहेलना की गई और उसी के विरोध में सर आज हम लोग सैंतालीस दिनों से धरने पर बैठे हुए हैं। सरकार से, माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी से और माननीय ऊर्जा मंत्री जी से निवेदन कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं कि हमारे प्रकरण को संज्ञान में लें। अगर ज़रूरत पड़ती है तो पूरे प्रकरण की जांच करवा लें। अगर हम कहीं दोषी पाए जाते हैं तो हमारे खिलाफ जो भी कार्रवाई वो करना चाहें वो स्वतंत्र हैं। अगर ऐसा कोई नियम है कि इनको फांसी दे दी जाए तो वो भी हमें मंजूर है, लेकिन अगर हम कहीं गलत नहीं पाए जाते हैं, कहीं दोषी नहीं पाए जाते हैं, तो बस इतना निवेदन करना चाहूँगा आप लोगों के माध्यम से, मीडिया बंधुओं के माध्यम से, कि हमारी बात माननीय मुख्यमंत्री जी के कानों तक जाए और वो हमारे साथ न्याय करे और माननीय सुप्रीम कोर्ट की अपेक्षा के अनुसार हमें हमारे विभाग में समायोजित करते हुए हमारे सम्मान को, हमारे अधिकार को देने का काम करें।
सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद अभी भी इन विद्युत कर्मियों की नियुक्ति नहीं हुई है, समायोजन नहीं हुआ है। अब देखना ये होगा कि इनका आंदोलन का क्या नतीजा निकलता है और कब तक ये अपना आंदोलन जारी रख सकते हैं। मैं आकिब मिराज खान, कैमरा पर्सन सनी के साथ, लखनऊ।